इस photo पे आपको डार्क इफेक्ट देना हो उसको इस ऐप पे लोड कर लीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फिर टूल्स में जाइए, एडजस्ट में जाइए, सैचुरेशन पे जाइए, इसको माइनस हंड्रेड कर देंगे तो photo हमारी ब्लैक एंड वाइट हो जाएगी। कॉन्ट्रास्ट पे क्लिक करके इसको 60 से 80 के बीच रखेंगे तो आप देखेंगे थोड़ी सी क्लैरिटी बढ़ जाएगी। फिर ओके कर दीजिएगा। नीचे की तरफ स्क्रॉल करते जाइएगा और आपको एक जगह कहीं पे ड्रॉ का ऑप्शन दिखेगा, उस पर टैप कर दीजिएगा। ड्रॉ में जाने के बाद कलर पे टैप करिए, ब्लैक को सिलेक्ट करिए और ओके कर दीजिएगा। फिर ब्रश में जो पहला ऑप्शन है, जैसे सेटिंग्स का दिख रहा है, तीन लाइन है, इस पर टैप करिए, इनलार्ज कर दीजिएगा इसको, साइज़ इसकी फुल कर दीजिएगा। ओपेसिटी में कोई चेंज नहीं करना है, हार्डनेस इसकी जो है वो आपको वन कर देनी है, ठीक है, और जूमेबिलिटी को इनेबल कर देना है। वापस इसको टैप करके स्मॉल करिएगा और जब यहाँ पे आप टैप करेंगे तो ये अंदर चला जाएगा। अब यहाँ पे आपको फेस से एक स्ट्रेट लाइन खींचनी है, ठीक है। उसके बाद जो तीसरा ऊपर की तरफ आपको लेयर दिख रही है, ठीक है, टिक से तीसरी, ठीक है, उस पर टैप कर दीजिएगा, ठीक है, तीन डॉट पे टैप करिएगा, फिर आपको ट्रांसफॉर्म दिखेगा, ठीक है। अब क्या करना है, इसको जूम करके आप एडजस्ट कर लीजिएगा। ये आपको अपने हिसाब से देखना पड़ेगा कि कैसे क्या आ रहा है, अपना देखते रहिएगा। और ये जो है ऐसे कर दीजिएगा, जो भी आपको सही लगे। डार्क इफेक्ट थोड़ा फेस पर आना चाहिए, ठीक है, पूरा भी मत ब्लर मार दीजिएगा, ठीक है, कर दीजिएगा। उसके बाद इसको डन कर दीजिएगा। फिर थ्री डॉट्स में जाना है, कॉपी पे क्लिक करना है, अगेन थ्री डॉट्स में जाइए, अब ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करना है, ठीक है। अब नीचे से जो थर्ड ऑप्शन आ रहा है फ्लिप का, उस पर क्लिक कर देना है, ठीक है, ठीक है। तो दोनों साइड पे ये क्लिक आ जाएगा, इसको आपको डन कर देना है। उसके बाद थ्री डॉट्स पे जाइए और यहाँ पे आपको मर्ज का ऑप्शन दिख रहा होगा, तो सारे जो आपके canvas हैं एक में मर्ज हो जाएंगे। नीचे आप देखेंगे आपको इरेजर का एक ऑप्शन दिख रहा होगा, इरेजर पे टैप करिए और उसमें से जो पहला ऑप्शन आ रहा है उस पर टैप कर दीजिए, इसको इनलार्ज कर दीजिएगा। साइज़ इसकी 64 तक आप कुछ रख सकते हैं, सही रहेगा। और ओपेसिटी इसकी 40 कर दीजिएगा, 40 के आसपास। हार्डनेस आपको वन कर देनी है और जो जूमेबिलिटी है वो इनेबल कर देनी है और इसको टैप करके अंदर ले जाइएगा। फिर आपको क्या करना है, एक चेहरे से एक डायगोनल लाइन खींचिएगा इस तरीके से, ठीक है। एक हमारी डायगोनल लाइन जो है खींच चुकी है। उसके बाद इसको आपको ओके कर देना है। अब देखिए चेहरे पे एक डार्क इफेक्ट आ गया, लेकिन अभी थोड़ा और काम करना है। अब थोड़ा आप इसकी ब्राइटनेस जो है सेट कर सकते हैं। आपको क्या करना है, टूल्स में जाना है, वहाँ पे हाईलाइट एडजस्ट में जाइए, और एडजस्ट में आपको हाईलाइट का एक ऑप्शन दिखेगा, ठीक है। इसको आप अगर 80 कर देंगे तो आप देखेंगे चेहरे पे लाइट इफेक्ट जो है वो थोड़ा और इंक्रीज़ होता जाएगा। कॉन्ट्रास्ट जो है ये आप बढ़ा घटा सकते हैं अपने हिसाब से, ठीक है, जो आपको सही लगे हल्का सा इसको एडजस्ट कर दीजिएगा। ज़ीरो ही सही लग रहा है मुझे तो। और फिर आपको नीचे एक ब्राइटनेस दिखेगी, इसको आप चाहें तो घटा बढ़ा सकते हैं। तो थोड़ा सा मुझे इंक्रीज़ करने पे ये photo का इफेक्ट सही लग रहा है। फाइनली आप देखेंगे इसमें एक शेडो का भी ऑप्शन है, इसको आप थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देंगे तो और क्लैरिटी आ जाएगी। फाइनली इसको आप ओके कर दीजिएगा, आपकी जो photo है वो रेडी हो जाएगी। चाहे इस वाले से चाहे इस वाले से, ऊपर के जो दो आपको दिख रहे हैं लास्ट के, एक नेक्स्ट एरो और एक डाउनलोड, इससे डाउनलोड करके सेव कर लीजिए। ये ऐप जो है वो पिक्स आर्ट है, लिंक इसका आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।